नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल पे हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे योग के बारे में जो दोस्तों लगभग 18 साल बाद इस 22 मई की रात को ग्यारह बज के फिफ्टी सेवन मिनट पर बनने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा योग जो कुछ लगन वालों को इस मंदी के दौर में अचानक से धन लाभ देगा, नौकरी देगा, उच्च पद देगा, राजनीति में नाम देगा, account, banking, mobile, networking, computer आदि से संबंधित क्षेत्रों में कामयाबी देने जा रहा है दोस्तों। जी हाँ, बात करने जा रहा हूँ राहु और बुध की युति के बारे में दोस्तों। 24 मई की रात को बुध ग्रह अपनी स्वयं की राशि मिथुन में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां पहले से ही बुध ग्रह के मित्र राहु ग्रह विराजमान है और ये युति रहेगी 1 अगस्त 2020 तक, मतलब लगभग 70 दिन। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, मित्रों से, खासकर उन दोस्तों से गुजारिश करूंगा, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल का जो बटन है उसे दबा दें, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूं, चाहे वैदिक हो या केपी एस्ट्रोलॉजी हो, आप उसे दोस्तों मिस ना कर पाएं। किसी भी जातक की जन्म कुंडली में बुध ग्रह बुद्धि, विवेक, हाजिर जवाबी, हंसी मजाक को दोस्तों रिप्रेजेंट करता है। ये एक शुभ ग्रह है। बुध कम्युनिकेशन का ग्रह है। ये व्यापार, commerce, account, banking, mobile, networking, computer आदि से संबंधित क्षेत्रों का प्रतीक है। शक्तिशाली बुध आपके जीवन के इन क्षेत्रों में दोस्तों सफलता का प्रतीक है। ताकतवर बुध वाले लोग जो हैं वो तेज दिमाग की होने की वजह से उनके सोचने की शक्ति दोस्तों अच्छी होती है। बुध बुद्धि, स्पीच, शिक्षा, बिजनेस, गणित, commerce, writing skill, astrology, share market, ऐसे इन सब चीज़ों का कह सकते हैं कि कारक है। यदि आपकी कुंडली में बुध उच्च का, अपने घर का केंद्र या त्रिकोण स्थान में है तो जातक अपने जीवन काल में मनुकूल सुख सुविधा का उपयोग दोस्तों करता है। बुध की दो राशियां मिथुन तथा कन्या, दोनों राशियां द्विस्वभाव मतलब ड्यूल हैं। बुध ग्रह कन्या राशि में उच्च का होता है, मीन राशि में नीच का होता है दोस्तों। जिस ग्रह के साथ बैठता है उसके गुण से प्रभावित होकर कार्य करने लगता है। बुध जब कुंडली में किसी अन्य ग्रह के साथ युति संबंध बनाता है तो कुछ ग्रहों के साथ इसके परिणामों में शुभता दोस्तों बढ़ जाती है, तो कुछ ग्रहों के साथ इसकी शुभता में कमी आ जाती है।
राहु राहु राजनीति, धोखा, छल, कपट, प्रपंच, फरेब, कलंक, विदेशी भाषा, विदेशी लोगों का दोस्तों कारक है। राहु चलाक है, व्यक्ति को भौतिकता की ओर चलने को उकसाता है। राहु जातक को लालची बनाता है, जिसके लिए व्यक्ति साम, दाम, दंड, भेद की नीति अपनाकर जीवन में आगे बढ़ता है। ये एक ऐसा ग्रह है जो यदि किसी जातक की कुंडली में अशुभ स्थान पर बैठ जाए या साथ ही बेहद मजबूती भी हो तो उसे धोखेबाज बना देता है। इतना ही नहीं, इस ग्रह का बिगड़ना मानसिक दोष भी देता है। लेकिन किस भाव में किस ग्रह के साथ इस पापी ग्रह का नाता बन रहा है, इसके आधार पर भी यह जातक की जिंदगी को दोस्तों प्रभावित करता है। इसलिए ये योग जातक को चलाक, कपटी, धर्म के विरुद्ध आचरण करने वाला बनाता है। ये ज्योति किसी भी जातक को धोखाधड़ी में परफेक्ट बनाती है। ऐसा शातिर दिमाग जो किसी को भी नेटवर्किंग के माध्यम से, हिसाब किताब में हेराफेरी के माध्यम से, अपनी वाणी के माध्यम से धोखा देने में माहिर होता है। यदि इस युति पर गुरु का शुभ प्रभाव हो तो जातक अनेक भाषाओं का ज्ञाता और चालाकी से अपना स्वार्थ सिद्ध करने वाला होता है। राहु उन सब ग्रहों को रिप्रेजेंट करता है जो इसके साथ युति योग में होते हैं दोस्तों। और राहु पहले से ही अपने मित्र बुध की राशि मिथुन में और 22 मई की रात को बुध खुद अपनी ही राशि और अपने मित्र से युति योग करने जा रहा है दोस्तों। ये युति योग यदि कुंडली के थर्ड, सिक्स, टेंथ, इलेवेंथ भाव में बनता है तो ऐसा जातक तेज बुद्धि, अचानक धन लाभ, उच्च पद, हाई स्टेटस लोगों से उसका रिलेशन बनना, व्यापार, नौकरी में उन्नति प्राप्त करना, ये योग ऐसे लोगों को कार्यकुशल, व्यवहारशील, अकाउंट, गणित, वकालत, networking business, writing, astrology, share trading आदि के कामों में दोस्तों सफलता देती है। एक बात मैं और कहना चाहूँगा, ये दोनों ग्रह उस समय अवधि में जब ये युति होगी लगभग 70 दिन, तो इस 70 दिनों में ये दोनों ग्रह मृगशिरा नक्षत्र जो कि मंगल का नक्षत्र है में गोचर करेंगे। मतलब कुंडली में मंगल जिन भावों का क्लेश होगा, अब ये युति उन भावों को और मंगल के कारक तत्व को लेकर भी दोस्तों कार्य करेगी। अब बात करेंगे ऐसे कौन से लगन हैं जिनको ये युति शुभ फल प्रदान कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं मेष लग्न या राशि वालों की। आपके थर्ड भाव में ये युति जो है बनने जा रही है दोस्तों। बुध मेष लगन वालों के लिए अकारक कहा गया है और होता भी है, लेकिन आपके थर्ड भाव में ये युति होने से और बुध की एक राशि सिक्स्थ भाव में होने से थोड़ा हार्ड वर्क करना पड़ेगा, लेकिन आपके रुके हुए काम बनने जा रहे हैं। यदि कहीं इंटरव्यू या कोई डील रुकी हुई या टारगेट कोई पूरा करना था या आपका कोई एजेंसी बिजनेस है या किसी डॉक्यूमेंट के ना मिलने से आप परेशान थे या ट्रांसफ़र को लेकर परेशान थे, तो अब आपकी सारी परेशानियाँ दोस्तों खत्म होने जा रही हैं और आपको धन लाभ होने जा रहा है। दूसरी भाग्यशाली जो लगन या राशि वो है वृषभ। बुध राहु की युति आपके सेकंड भाव मतलब मिथुन राशि में होगी, मतलब धन के घर में, परिवार के घर में, वाणी के घर में, और बुध की दूसरी राशि फिफ्थ भाव में मतलब संतान के घर में, शेयर मार्केट के घर में, जिसके कारण बुध राहु की युति वाणी में चलाकी उत्पन्न करके धन लाभ करवाएगी दोस्तों। और फिफ्थ भाव खेल कूद, शेयर मार्केट, संतान, पेंटिंग, बैटिंग के माध्यम से धन लाभ का योग। साथ में यह युति लव रिलेशन को बढ़ाएगी और वैवाहिक जीवन को सुखद करेगी। उसके बाद भाग्यशाली लगन या राशि दोस्तों वो है मिथुन। इनके लगन में यह युति बनने जा रही है और बुध की एक राशि फोर्थ भाव में मतलब सुख स्थान में, और मंगल इनकी कुंडली में सिक्स्थ और इलेवेंथ भाव का स्वामी होने से इनको फाइनेंशियल गेन होगा। नौकरी को लेकर या किसी वाद विवाद को लेकर जो परेशानी चल रही थी उस वाद विवाद का अब निपटारा होने जा रहा है, जिसकी वजह से इनको धन लाभ होगा। सिक्स सॉरी फोर और इलेवन भावों के संबंध से सुखों में दोस्तों वृद्धि होगी। यह भी हो सकता है कि जिस प्रॉपर्टी को ये लोग किराए पर देना चाहते थे अब इनको किराएदार मिल जाएगा, जिससे इनको धन लाभ होगा। इसके बाद भाग्यशाली लगन या राशि कन्या। इस समय दोस्तों कोरोना महामारी के कारण पूरे वर्ल्ड में काफ़ी लोग जो हैं नौकरी पर उनकी खतरा मंडरा रहा है या बिजनेस बुरी तरह प्रभावित है। लेकिन कन्या लगन या राशि वालों के टेंथ भाव मतलब कर्म भाव में यह युति बनने जा रही है दोस्तों। इस युति के प्रभाव से आपको नौकरी मिल जाएगी यदि आपकी नौकरी नहीं है आपके पास। रुकी हुई प्रमोशन मिल जाएगी, हाई क्लास रिप्यूटेड लोगों से आपके रिलेशन बनेंगे, रुकी हुई बिजनेस डीलिंग पूरी होगी। आप इस बुरे समय में भी अपनी वाणी के माध्यम से अपने टारगेट को पूरा करने में सफल हो जाएंगे। जो लोग राजनीति में हैं वो साम दाम दंड भेद की नीति अपनाकर नाम कमाएंगे। बात करूंगा उन लोगों के बारे में जो बिलिंग का काम करते हैं, मतलब बिल इधर उधर काट कर जीएसटी अंदर करते हैं। इस समय आपके लिए अच्छा समय है, इससे ज़्यादा मैं आप नहीं कह सकता, नहीं बोल सकता। अब बात करते हैं मकर राशि और लगन वालों की। दोस्तों आपके चार्ट में ये युति सिक्स भाव में बनने जा रही है दोस्तों, और दूसरी बुध की राशि आपके भाग्य स्थान में, जिससे आपका भाग्य पूरी तरह साथ देने के लिए तैयार बैठा है। फिर चाहे कोई कोर्ट केस हो, कोई कंपटीशन हो, नौकरी हो, रुका हुआ धन हो, क्योंकि आपके चार्ट में मंगल फोर्थ और इलेवेंथ भाव का क्लेश है दोस्तों, इसलिए सुखों में इजाफा होगा। प्रॉपर्टी से रिलेटेड कामों में आपको फायदा होने जा रहा है दोस्तों। यदि आप अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं तो इस समय अवधि में बढ़ी हुई सैलरी के पैकेज के साथ आपकी नौकरी बदल भी जाएगी। सो जो दोस्त नौकरी बदलना चाहते हैं इस अवधि में वो ट्राई कर सकते हैं।
अब बात करेंगे कुंभ लग्न या राशि वालों की। आपके चार्ट में दोस्तों ये युति फिफ्थ भाव में बनने जा रही है और बुध की दूसरी राशि आपके एट्थ भाव, जो कि बुरा भाव है, नुकसान का भाव है, पेमेंट रुकने का भाव है, मतलब कुंडली के बुरे भावों में से सबसे बुरा भाव, क्योंकि ये भाव भाग्य भाव से ट्वेल्थ बनता है, मतलब नाइन्थ भाव से जब बारहवां भाव बनता है। लेकिन ये भाव अचानक से होने वाली घटनाओं को दर्शाता है दोस्तों। ये भाव अचानक से लाभ भी देता है, जो सोचा ना हो। ये भाव इंश्योरेंस का भी है, रुके हुए धन का भी यही भाव है। जैसे मैंने शुरू में कहा, ये दोनों ग्रह जो राहु और बुध हैं, मंगल के नक्षत्र मृगशिरा में गोचर करेंगे और मंगल आपके चार्ट में थर्ड और इलेवेंथ भाव का स्वामी है। थर्ड भाव लॉटरी का, नए क्लाइंट का, एग्रीमेंट का, कम्युनिकेशन का, नेटवर्किंग का, और इलेवेंथ भाव गेन का, लाभ का। मतलब ये युति आपके रुके हुए धन जिसको आप भूल चुके हैं, जिसके ऊपर आपने कांटा मार दिया है, उसकी प्राप्ति अब होगी, लॉटरी अब निकलेगी, लेकिन बाकी के योग भी आपके चार्ट में होने चाहिए। ये युति इंश्योरेंस की जो पेमेंट रुकी हुई थी उसकी प्राप्ति करवाएगी। ये युति किसी वसीयत के माध्यम से आपको लाभ देने जा रही है। मतलब ये युति इस समय अवधि में आप पर छप्पड़ फाड़ धन वर्षा करने जा रही है, आपको मालामाल करने जा रही है दोस्तों। राहु और बुध की युति जो 24 मई को बनेगी, 1 अगस्त तक जो है वो रहेगी। सो, ये था आज का वीडियो। यदि वीडियो को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार।